साथियों, मैं अनिल कुमार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो आपको बारहवीं जो Bihar Board के ऐसे छात्र छात्राएं हैं जो 2022 में फाइनली Bihar Board के एग्जाम देंगे उनके लिए, और इस कड़ी में हम आज से हिंदी का जो विशेष सीरीज है उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो आज का जो मेरा पहला सीरीज है उसमें हम लोग गद्य खंड पढ़ेंगे और गद्य खंड में सबसे पहले क्या करेंगे कि जो बातचीत है, ठीक है ना, जो कि गद्य खंड का पहला अध्याय है, इसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले यह जान लीजिए कि बातचीत जो है यह आपको एक निबंध है। क्या है? निबंध है। ध्यान से सुनना है कि बातचीत क्या है कि आपको एक निबंध है और इस निबंध के जो निबंधकार है वो आपको बालकृष्ण भट्ट है, ठीक है ना। तो यह तो हो गया इसका मूल परिचय। लेकिन इस वीडियो में हम केवल क्या करेंगे कि 24 से 25 ऑब्जेक्टिव जो कि आपके एग्जाम में क्या होते हैं कि पूछे जाते हैं इस चैप्टर से, उसके बारे में आज हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है कि बालकृष्ण भट्ट जो है वो आपको किस काल के रचनाकार है। तो बालकृष्ण भट्ट जी जो है वो आपको आधुनिक काल के रचनाकार है, यानी कि आधुनिक काल के भारतेंदु युग के ये क्या है, रचनाकार है। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, बालकृष्ण भट्ट का जन्म कहाँ हुआ था? तो बालकृष्ण भट्ट का जो जन्म हुआ था वो आपको इलाहाबाद में हुआ था। अगर ऑप्शन में इलाहाबाद न रहे तो हम प्रयागराज मारेंगे। रीजन यह है कि इलाहाबाद का नाम बदलकर हाल ही में क्या कर दिया गया है, प्रयागराज कर दिया गया है। और यह जो प्रयागराज है यह आपको उत्तर प्रदेश में कहाँ है, उत्तर प्रदेश में। तो यही आपको बालकृष्ण भट्ट जी का क्या हुआ था, जन्म हुआ था। आगे देखिए, अब कह रहा है कि बालकृष्ण भट्ट ने एंट्रेंस परीक्षा कब उत्तीर्ण की थी? तो बालकृष्ण भट्ट जी ने एंट्रेंस की जो परीक्षा थी वो आपको अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में क्या किए थे, उत्तीर्ण किए थे। तो आपको याद रखना है कि बालकृष्ण भट्ट ने, ठीक है ना, एंट्रेंस की एग्जाम जो थे कब पास किए थे, तो आपका आंसर हो जाएगा अठारह सौ सड़सठ। आगे देखिए, अब कह रहा है कि इनमें से कौन सा उपन्यास जो है वो आपको बालकृष्ण भट्ट के द्वारा रचित है। मतलब कि यहाँ पे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा रहा है कि नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास किसके द्वारा रचित है, तो नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास जो है वो आपको बालकृष्ण भट्ट के द्वारा क्या है, रचित है। लेकिन और भी उपन्यास है जो बालकृष्ण भट्ट के द्वारा रचित है, जैसे कि आपको क्या हो गया, ध्यान से सुनिएगा, नोट भी करते चलिएगा, रहस्य कथा हो गया, ठीक है ना, नूतन ब्रह्मचारी हो गया, सौ अजान एक सुजान हो गया, गुप्त बैरी हो गया, रसातल यात्रा हो गया, उचित दक्षिणा हो गया, हमारी घड़ी हो गया, ठीक है ना, सद्भाव का अभाव हो गया। तो ये जो सारा उपन्यास है बालकृष्ण भट्ट के द्वारा लिखा गया। तो देखिए, तो चौथा नंबर प्रश्न वही कह रहा है कि नूतन ब्रह्मचारी जो है किसके द्वारा रचित है, तो नूतन ब्रह्मचारी जो है वो आपको बालकृष्ण भट्ट के द्वारा रचित है। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, बालकृष्ण भट्ट जी ने हिंदी प्रदीप का संचालन कितने वर्ष वर्षों तक किए थे, ठीक है ना। तो देखिए बालकृष्ण भट्ट जी के द्वारा हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्रिका का संचालन जो था वह आपको 33 वर्षों तक किया गया था, ठीक है ना। यानी कि हिंदी प्रदीप नामक जो मासिक पत्रिका था वह आपको बालकृष्ण भट्ट जी ने 1877 में निकालना शुरू किए थे और यह 33 वर्षों तक निकालते रहे, ठीक है ना। तो देखिए तो पांचवा नंबर प्रश्न कर रहा है कि बालकृष्ण भट्ट जी ने हिंदी प्रदीप का संचालन कितने वर्षों तक किया, तो आपका सही आंसर हो जाएगा 33 वर्ष। अब देखिए अब करा कि बातचीत के जरिए भाप बनकर क्या बाहर निकल जाता है। तो देखिए बातचीत के जरिए क्या होता है कि मवाद और धुआं जो होता है वो आपको क्या होता है कि भाप बनकर बाहर निकल जाता है। और असल में जो बातचीत होता है इससे हमारा जो चित्त होता है वो क्या हो जाता है, हल्का हो जाता है। क्या हो जाता है, हल्का हो जाता है। तो इन सारे चीज़ों को आपको बढ़िया से देख लेना है। तो देखिए छठा नंबर प्रश्न वही कह रहा है कि बातचीत के जरिए भाप बनकर क्या बाहर निकल जाता है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा मवाद और धुआं। अब देखिए सातवां प्रश्न कह रहा है कि रॉबिन्सन क्रूसो कितने वर्षों तक मानव मुख नहीं देख सका था। तो रॉबिन्सन क्रूसो जो है वो आपको 16 वर्षों तक मानव मुख जो था वो आपको नहीं देख पाया था। तो इस चीज़ को आपको देख लेना है, ठीक है ना। चलिए आठवां नंबर प्रश्न देखिए क्या कर रहा है कि बातचीत करने का हुनर किसके पास है। तो असल में बातचीत करने का जो हुनर है वह आपको यूरोपीय लोगों के पास है। किसके पास है? यूरोपीय लोगों के पास है, ठीक है ना। और यूरोपीय लोगों में बातचीत करने की एक विशेष शैली होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन, ठीक है ना। तो अगर आपसे प्रश्न पूछेगा कि बताइए कि आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन क्या है, तो हम कहेंगे यूरोपीय लोगों में बातचीत करने की एक विशेष शैली है जिसे आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन कहा जाता है। नौवां नंबर प्रश्न देखिए कह रहा कि असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों की हो सकती है, किसका मत है? तो असल बातचीत जो है सिर्फ दो व्यक्तियों की हो सकती है, यह मत जो है वह आपको एडिसन का है। किसका है? एडिसन का है। ध्यान से सुनिएगा कि असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों की हो सकती है, यह किसका मत है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा एडिसन। क्या हो जाएगा? एडिसन। अगला देखिए दसवां नंबर प्रश्न, बातचीत निबंध के निबंधकार कौन है? तो बातचीत निबंध के जो निबंधकार है वो आपको बालकृष्ण भट्ट है। और आपको बताया थे कि बालकृष्ण भट्ट जी के द्वारा ही बातचीत निबंध लिखा गया। तो आपसे प्रश्न में यह भी पूछ लिया जाएगा कि बातचीत साहित्य की कौन सी विद्या है, तो वो आपको निबंध है। और इसके निबंधकार जो है कौन है, तो इसके जो निबंधकार है वो आपको बालकृष्ण भट्ट जी है। अब देखिए अगला प्रश्न ग्यारह, बालकृष्ण भट्ट किस युग के रचनाकार है? तो बालकृष्ण भट्ट जी जो है वो आपको आधुनिक काल के भारतेंदु युग के क्या है, रचनाकार है। अगला प्रश्न तेरह नंबर, बातचीत की साहित्य विद्या क्या है? तो बातचीत की जो साहित्य विद्या है तो बातचीत जो है वो आपको एक निबंध है। क्या है? निबंध है। आगे देखिए चौदह नंबर प्रश्न, बालकृष्ण भट्ट ने किस पत्रिका का संपादन किया था? तो बालकृष्ण भट्ट जी ने हिंदी प्रदीप नामक जो पत्रिका है उसका क्या किए थे? संपादन किए थे। आगे देखिए अगला प्रश्न, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निबंधकार के रूप में किसे अंग्रेजी साहित्य के एडिशन और स्टील की श्रेणी में रखा है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट। यानी कि बालकृष्ण भट्ट को क्या किया है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अंग्रेजी के जो आपको अंग्रेजी साहित्य के जो एडिशन और स्टील है उसकी श्रेणी में इन्हें क्या किया गया है, रखा गया। किसके द्वारा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। आगे देखिए अब जो हमारा अगला प्रश्न है वह क्या है, देखिए अगला कह रहा है कि बातचीत किस निबंधकार की रचना है? तो बातचीत जो है वो आपको बालकृष्ण भट्ट की क्या है, रचना है। तो इस चीज़ को याद रखना है कि बातचीत जो है किस निबंधकार की रचना है, तो बातचीत जो है वो आपको बालकृष्ण भट्ट की क्या है, रचना है। आगे देखिए मनुष्य की बातचीत का उत्तम तरीका क्या है? तो देखिए मनुष्य की बातचीत का जो उत्तम तरीका है अवाक होकर अपने से बातचीत करना, ठीक है ना, यानी कि बिना डरे हुए किसी से बातचीत करना, ठीक है ना, यही आपको बातचीत का सबसे उत्तम तरीका है। अब देखिए अगला कह रहा है अठारह नंबर प्रश्न, संवाद में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो संवाद में जो सबसे महत्वपूर्ण है वह आपको आत्मीयता है। क्या है? आत्मीयता। ध्यान रखेंगे कि संवाद में जो सबसे महत्वपूर्ण है वह क्या है? आत्मीयता। अब देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कि बालकृष्ण भट्ट का जन्म हुआ था, तो बालकृष्ण भट्ट जी का जो जन्म हुआ था वह आपको 23 जून 1844 को हुआ था। कब हुआ था? 23 जून 1844 को हुआ था और इनकी मृत्यु 20 जुलाई 1914 को हुआ था। तो इस चीज़ को भी आपको याद रखना है कि बालकृष्ण भट्ट जी का जो जन्म हुआ था 23 जून 1844 को, जबकि इनकी मृत्यु 20 जुलाई 1914 को हुई थी। आगे देखिए अब करा कि नूतन ब्रह्मचारी, सद्भाव का अभाव, सौ अजान, एक सुजान, रहस्य कथा, गुप्त बैरी, रसातल यात्रा, उचित दक्षिणा, हमारी घड़ी किसका उपन्यास है? तो ये जो सारे उपन्यास हैं वो आपको बालकृष्ण भट्ट का क्या है, उपन्यास है। आगे देखिए अब करा है कि रेल का विकट खेल, ठीक है ना, देखिए क्या करा है कि रेल का विकट खेल, ठीक है ना, पद्मावती, इसके अलावा किरातार्जुनीयम, शिशुपाल वध, नल दमयंती, ठीक है ना, इंग्लैंडेश्वरी और भारत जननी, एक रोगी और एक वैद्य, बाल विवाह आदि जो है किसका नाटक है? तो ये सारा नाटक जो है वह आपको बालकृष्ण भट्ट जी का है। किसका है? बालकृष्ण भट्ट जी का है। अब देखिए बाईस नंबर प्रश्न, बातचीत निबंध के माध्यम से लेखक बालकृष्ण भट्ट क्या बताना चाहते हैं? तो बातचीत करने की शैली को बताना चाहते हैं। क्या बताना चाहते हैं? बातचीत करने की शैली को बताना चाहते हैं। कौन? बालकृष्ण भट्ट जी, बातचीत निबंध के माध्यम से। अगला देखिए, अब कह रहा है कि बोलने से मनुष्य के रूप में साक्षात साक्षात्कार होती है, यह कथन किसका है? तो देखिए, बोलने से बोलने से मनुष्य के रूप में साक्षात्कार होती है, यह कथन जो है वो आपको बेन जॉनसन का है। किसका है? बेन जॉनसन का है, ठीक है ना। तो देखिए, आज हम क्या किए हैं कि तेईस ऑब्जेक्टिव ऐसे हम लोग यहाँ से कवर किए हैं जो हमारे एग्जाम में बराबर पूछे जाते हैं। क्या किए जाते हैं? पूछे जाते हैं। कल हम क्या करेंगे कि इसका जो समरी है, बातचीत निबंध का जो समरी है, उस समरी को पढ़ेंगे। इसके अलावा जो भी इसके लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे, उन सारे प्रश्नों को कल हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे अगले वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं, फिर मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। जब तक के लिए आप सबों से सुविधा, take care all of you.